यानि की पार्टी की जो त्यारी है वो किस पर भारी पढ रही है ऑपार्ची का कर रही है उन्डिस का चुना हुआ था तब भी मायावतिये और अखिले जी का महागर बंदन हुआ था उसमें भी वह फेल साबी थे और इंडिये आगे बढ़ करके आया फिर से जो है नरेंद मौधी प्रधान मंत्री बनेंगे नरेंद मौधी बनेंगे मुख्यमंत्री एंपिरिया यानि कि जो पार्टिया हैं अलग-अलग किसकी तैयारी सबसे मजबूत है और सब पर भारी पढ़ने वाली है इसी प्रोग्राम को लेकर हम आये हैं जनता के बीच और जनता क्या सोचती है उत्तरपरदेश के लोग क्या सोचते हैं वैसे उत्तरपरदेश के राजधानी कि मिल जाते हैं ब्यश्पी के भी मिल जाते हैं और इसके बाद से बीजेपी और तमाम जो पाठिया है सभी लोग इस ए MID और इंतले हैं सोचते हैं इस इप विसाया को है यह स्पेशल प्रोग्राम है जो कि 2024 की तैयारी किस पर पढ़ेगी भारी यानि कौन सी पार्टिए की तैयारी जो है सबसे मजबूत चल रही है और भारी पढ़ने वाली इससे कौन सी एसी पार्टी आज की जो तैयारी है वो यंडिये की तैयारी सबसे ज्यादा जोर पर है यंडिये की और मैं अपना दलियस से हूँ ग्राश्टी सच्ची हो करुणा संकर पटेल जो भी इसके पहले भी जब 19 का चुना हुआ था तब भी मायाती और अखिले जी का महाग गड़ मंता नजर आ रहा यह के वाल दिखावे के रूप में है और उसके बाद चुना होगा तब खुदे पूल पर्टी से पलता चाहेंगे आप क्या वाकई जो है यह पार्टी भारी पड़ेगा एंडिये की फिर से जो है नरेंद मोधी प्रधान मंत्री बनेंगे नोधी यह है पुर विदाय के हैं जो कि यह कहेंगे दो हजार चौबीस की जो तैयारी है किसमें भारी पड़ने वाली है कौन सी सरकार फिर बनेगे और देश के प्रधान मंत्री फिर कौन वापस आ रहा है रहा है राहुल गांदी रहेंगे या फिर नरेंद मोधी रहेंगे किसको प्रधान मंत्री देखाएं दो हजार चोवीस का आधार आप पूछ रहे हैं तो दो हजार चोवीस का आधार यह है कि लगभग दस साल नौ साल हो गया एंडिये की सरकार को आ चाहे जिस छेत्र को आप उठाकर देख लीजिए चाहे वो किसानी को देख लीजिए बैपार को देख लीजिए बेवसाय को देख लीजिए रोजगार को देख लीजिए और समाज में निर्माड को देख लीजिए अब तक जो हमने सरकार द्वारा किये हुए कारे का अगर हम समिच्छा करते हैं तो हमको उत्तर प्रदेश में केवल दो चीज मिलता है इस नौ साल के भारती जन्ता पार्टी की सरकार में एक तो पाकिस्तान और हिंदूस्तान दूतरा हिंदूस्तान और पाकिस्तान और तीसरा हिंदू और मुसलमान अच्छा उथा मंदिर और महजिद यह तीन मुद्दे हैं इसके पास कोई काम नहीं किया है के बाद इसने एक मैं पूछ रहा हूं कि उत्तर प्रदेश में एक बता दे कि यह 200 मेगावाट की कहीं परियोजा एक में रखी यह उत्तर प्रदेश के अंदर कोई कल का रखाना किया सापना की यह उत्तर प्रदेश के अंदर कोई कोई इंजिनियरिंग कालेज कोई बच्चों का हमारे भईश के निर्माण के लिए कोई इसने सिख्षा का परिच्छान के इंदर खोला नहीं खोला इसको केवल हिंदू मुसलमान हिंदूस्तान पाकिस्तान देश को किस रूप में बरबाद किया जाए यह केवल नौ साल के अ सडक बेश दी जाए देश का पाउर हाउस बेश दी जाए यह इसके सिवाए इसने नौ साल में कुछ नहीं किया अब रह गया सवाल कि भई अच्छाईन का देख लीजिए किसी भी छेत्र को उठा कर देख लीजिए सबजी खरीदने जाएंगे 40% रेट बढ़ गया है करने सवर्य नियुक्त का है यही हालात मले मेडिसीन सब के बावजूद लोग अभी उनको विस्वगुरू कह रहे हैं और देश को काफी मजबूत बनाएं यहीं कहते हुए लोग नहीं ठक रहे हैं हैं इतना आप कह रहे हैं नेगेटिविटी आप चल ये ठीक है लेकिन क्या नहीं इन्होंने देश को मजबूत किया है पिलकुल मजबूत वैसा ही किया है कि ये साम को राणा प्रताब का जिंदा बात करते रहे और सुवह मानसिंग का जिंदा बात सुरू कर दिये ये उसी तरह का जो है एक एक देहाती भासा में कि काट कहारी दूसरी बार नहीं चड़ती ये मुगालते में हैं कि मैं तीसरी बार भी आ रहा हूं लेकिन याद करिए कि जिस तरह साइनिंग इंडिया ने अटल भी हारी बाजपेई की सरकार का खात्मा हो गई वही हला तीनकर इंडिया और इंडिये सरकार का खात्मा होना है क्या लगता है इनकी जो तैयारी है भारी नहीं पड़ेगी और विपक्षी ओपेर और किसकी तैयारी आपको आपके ख्याल से किसकी तैयारी मजबूत है सबसे बड़ी बात है कि आप ये एक तरप कहते हैं कि सारा विपक्ष पर हम अकेले भारी है भी आप ठीक है यहां तक तो बात आपकी मान लेता हूं कि भाई आप सरकार हैं आप सक्षम हैं आपके पास हिंदू मुसलमान का कवच्च है आपका हिंदूस्तान पाकिस्तान का क लेकिन एक बात उन्होंने नहीं बताया कि आज भी विपक से ज्यादा दल आज एंडिये के लाइंस में हैं अगर आप सक्षम हैं तो यह जो आपके पास कमाऊ प्राइबेट लिम्टेट कंपनी चल लही है इसको तो जड़ा हटा करके आजाए मैदान में आप किता आप कितना सक्षम है इसका पता चल जाए कौन का माऊ है एक नाम बता कोई इसमें बता दीजिए किसी एक दल अपने अंदर यह बता दे कि वहीं चाहिए वो अजीट पावार वाली हो चाहिए physics जनदेह वोसका वाली हो चाहिए बिहार में में इनके साथ हon्. जो इनके सरक्राइब यूपी में इनके साथ एलाइंस है कोई एलाइंस का नाम बता दिया मैं ब्याख्या कर दूँ रह गया सवाल की ब्याख्या ब्यक्तिकत नहीं होनी चाहिए मैं सरकार पर बात कर रहा हूँ तो ये मुगालते में है भारती जनता पार्टी ये मुगालते में उसी तरह है जिस तरह अकھलیس जी मुगालते में थे अब भाजपाय आ गई उनके चाहती पर उसी तरह जिस तरह अक्छलेस गए हैं अब वो दीन दूर नहीं साहब मतल below अक्लेस जिस तरह से गये है यूपी से आप हम नहीं करहें हैं यह देश का रहा है यह देश का नवजवान कर रहा है इस देश का उठोक कर रहा है उनने से भी पूछेंगे आप किया कहते हैं कियो कौनց किसकी तयारी किस पर भारी ऐ है कि से सहार methodology दोजार चौबीस की तो बात ही छोड़ी है महंगाई सिक्षा रजगार स्वास रक्षा नोकरियां इस पर प्यारी किसकी भारी है मैं बताने जा रहा हूं यह इन चार जो हमारे मूलवू सुभधाय है उस पर तो सरकार ने ध्यान नहीं दिया मगर मैं आज एक बहुत शर्म न की है जो इंडिया इनका गडबंदन है उसकी तुल्ला की है इस्ट इंडिया कंपनी से उसकी तुल्ला की है इंडियान मुझाइदीन से उसकी तिल्ला की है प्याइफाई से जो खुद भारत का मोधी भारत का प्रदान मंतरी मोधी जो खुद दिशाहीन है वो इंडिया ना बढ़ेगा इंडिया खेलेगा इंडिया इसने आज जिस तरीके से 142 करोर इंडियन का अपमान किया है उनको शर्मसार किया है देश की जनता को ऐसे परधान मंतरी को तो अपने पत से स्टीफा दे जाना नेगी इतना बेशरम परधान मंतरी हमने अपने जीवन काल में नहीं नहीं सरक बढ़ेँ पाउड़न अá तो इन्डिया इंडिया रिखिए लूजा हमोगी कि और समझ को और हमारे सांथ जनता एक मिनट बताइए 2024 कि कि ऩॉशाइए हैं कि किसकी त्यारिय एक सिर्फ आएं की पाई और हेंLastman के पहले नहीं बताएंगे छली और क्या कहेंगे यह बताएए आने वाले समय में कौन है परधान-발 हिमारी मोदी या फिर राहूल गांदी जलिए और भी और भी हमारे साथ है यह बताईए 2024 की त्यारी किस पर पड़ रहे हैं सब की भारी यानि की पार्टी की जो तैयारी है वह किस पर भारी पड़ रही है 2024 में जो चौबिस की त्यारी हो रही है पार्टिया कर रही है किसकी मजबूत है भारतिय जनता पार्टी पूर्ण रूप से मजबूत है आने वाले समय में फिर से मोधी सरकार मोधी जी रहेंगे मोधी फूल गवर्मेंट बनेगी उसमें कोई और नहीं कि आप क्या करेंगे आप भाई भाजपा के फुल वहमत आई जी जी आई और भी बहुत सारे लोग है अब बताई कि अब बात करते हैं एक प्रोग्राम है हमारा उस पर हम बात कर रहे हैं क्या कहेंगे आप बताईए 2024 की तियारी किस पर पड़ यह भारी 2024 में इंडिया जो बना है उसकी काफी लोग सेहमत हैं और उसको उसी की सरकार बनने जा रहे हैं क्योंकि यह कुछ किये नहीं है बता रहे हैं कि खाली हिंदू-Muslim यह किये हैं और जो देश के जनता हैं उनको बनाए हैं सबी चीजों को जो है प्राइबिटेशन कर दिये हैं इसके बावजूद भी क्या लगता है आपको कि भारती जनता पार्टी फिर 2024 में अपना सरकार बना लेगा देखिए उसका कोई इंडिया किसी नाम बताने से कोई असा नहीं पड़ेगा क्यों अंग्रेजी नाम दिया हुआ हमारी देश का नाम भारत रहा है क्योंकि हमारी भारती सनात्म परंपरा से लिया हुआ नाम भारत मेरा पुराना नाम रहा है अब कोई कहिए किसी इजर को शेर की खाल पहना दी जाए तो को नाम से कोई फरक बहुत पढ़ने वाला नहीं जनता जान रहेगी विपच्छ कितने दिन से किया उसा बहुत ब्रस्टाचारी रह यह जो पार्टी जो अलग-अलग है वो कर रही है किसकी किसकी तयारी अभी मजबूत चल रही है यह दो जन्ता यह अच्छा जान सकते हैं यह आप इस जान सकते हैं और मोदीजी 24 में आ रहे हैं बहुमत के साथ आ रहे हैं यह आप भी देखेंगे पूरी जनता भी देखेंगी ऐसे विश्वगुरू नहीं बन रहा है भारत और बाकी सम अंधे हैं जो नहीं समझवा रहे हैं इस बात को जल्दी अपनी आके खोलने जल्दी जा जाए परदान सब्सक्ताइब और वह स्थावप्र यह नहीं पाकिस्तान की तरह आप क्यों नहीं भूके मरें भारत क्यों सबसेटेक अच्छी प्रस्टीशन्य के एस समय कि पाकिस्तान की तरह तुम लोग भूके मरों अभी अभी वो अदिशन होतीता चलता फिर क्रेजित जा रहा है असबने मक्राइब और तान थी तैनल ये टीक है आप क्या कहते हैं जोब मोदी जी आ रही है फिर राहूल-गांधी आ रही है मोदी नोर्व क्यों आ रहे हैं क्या अच्छा लगा की बहुत कुछ अठ्छा है यह सुद्राइब तो कुछ नया-णया करने की लिए आ हैं तो देखते हैं फिर और हमारे साथ काफी लोग है जिन से हमारी बात चीत हुई देखिए यहाँ पर ज्यादातर लोग जो हैं अभी तो मोदी के लिए ही समर्थन कर रहे हैं एकाद लोग जो हैं जो कि बोले हैं कि इनके काम अच्छा नहीं लगा है उसको उसको लेके वो नार कारेस आएगी और वहीं कुछ लोग यह भी कहते हुए नजर आएं कि मोदी की सरकार फिर से आएंगे मोदी फिर से परधान मंत्री बनेंगे क्योंकि उनकी जो कारेसायली रही कारे जो भारत के लिए उन्होंने किया वह काफी सरहानिये माना जा रहा है लगना उसे कैमरा प तान जाओ।